इस वीडियो में हम आपको बताएँगे कि हमारे inverter battery का अगर Backup कम हो चुका है तो हम उसको कैसे ठीक कर सकते हैं, यानी कि हम अपने inverter battery का Backup जो है वो कैसे बढ़ा सकते हैं। देखिए, अगर आपको लग रहा है कि हमारा इन्वर्टर जो है पहले की तरफ Backup नहीं दे रहा है तो आप सही जगह पे आए हो। इस वीडियो में हम आपको बहुत ही कम समय में आपको बताएँगे कि आप अपनी inverter battery का Backup जो है पहले की तरह कैसे कर सकते हो। तो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग ये वीडियो होने वाला है। आप सभी से यही रिक्वेस्ट रहेगा कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, तभी आपको सारा कुछ समझ में आएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। और हाँ गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो इस वीडियो को प्लीज लाइक जरूर करिएगा। आपके एक लाइक से हमें काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है और हम आपके लिए पहले से ज्यादा बेटर करने की कोशिश करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बता देखिए गाइस, जब हम कोई नई battery खरीद करके लाते हैं तो उसकी उसकी Backup जो होती है बहुत ही अच्छी होती है। लेकिन क्या होता है कि अगर हमारा battery जो है पाँच साल चल चुका है ऑलरेडी, चार साल ऑलरेडी वो चल चुका है, चार साल के बाद अगर उसकी Backup कम हुई है तो हो सकता है कि आपकी battery जो है वो खराब हो चुकी है। अगर आपकी battery जो है बिल्कुल खराब हो चुकी है तब तो हम उसको ठीक नहीं कर सकते हैं। मतलब कि battery की जितनी लाइफ है वो पूरी लाइफ चल चुकी है, तो उसके बाद हम उसको ठीक नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हर चीज का एक लिमिट होता है कि वो कितने दिनों तक वो आपके साथ चल सकती है। और अगर आपकी battery को खरीदे हुए दो साल तीन साल ही हुआ है, फिर भी अगर आपको लग रहा है कि हमारी battery का Backup जो है काफी हद तक कम हो चुका है, तो हम आपको इस वीडियो में कुछ टिप्स एंड ट्रिक बताने वाले हैं जिससे आप अपनी Battery Backup को सुधार सकते हो। देखिए गाइस, सबसे पहले क्या करना होगा, हमारी battery में छह सेल दिए गए होते हैं और छह सेल के अंदर में जो पानी होता है उसको हमें चेक करना होगा। अब एक एक सेल का पानी जो है हमें चेक करना होगा। उसके लिए चेक करने के लिए हमें ग्रेविटी चेक करना होगा। तो ग्रेविटी चेक करने के लिए हमें एक मीटर खरीदना होगा और ये मीटर जो है आसानी से आपको सौ डेढ़ सौ रुपए में आपको किसी भी battery की शॉप पे मिल जाएगा या फिर आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। तो ग्रेविटी हमें चेक करना काफी ज्यादा जरूरी होता है। अगर battery का पानी जो है उसकी ग्रेविटी अगर कम हो जाती है तो हमारा battery जो है सही तरीके से Backup नहीं देगा। तो Battery Backup कम होने का सबसे पहला यही रीजन है, battery का पानी जो है उसकी ग्रेविटी कम होना। अगर चेक करने के बाद आपको लग रहा है कि हमारी battery के अंदर जो पानी है उसकी ग्रेविटी कम है, मतलब कि अगर आपका battery नॉर्मल कंडीशन में रहता है तो उसके अंदर जो पानी होती है उसकी ग्रेविटी होती है 12.50 या फिर 13.0, ठीक है। लेकिन अगर 12.50 से भी अगर कम हो जाता है, 11 हो जाता है, 10 हो जाता है, तो समझिए कि ग्रेविटी कम हो चुका है, तो हमें पानी जो है वो चेंज करने की जरूरत है। अगर छह सेल में से किसी एक सेल का भी ग्रेविटी कम हो जाता है तो हमें अपने पूरे सेल का पानी जो है वो चेंज करना पड़ेगा। तो पानी चेंज करने के लिए आपको क्या करना होगा, अपने battery का पानी जो है पूरा उल्टा करके आपकी battery का पूरा पानी जो है वो खाली कर लेना होगा, ठीक है।
उसके बाद आपको मार्केट से 12.50 ग्रेविटी वाला पानी खरीदना होगा। ये आपको आसानी से किसी भी battery के शॉप पे मिल जाएगी। वही अगर आप चाहते हो कि हम डिस्टिल वाटर डालें तो ऐसा नहीं होगा, डिस्टिल वाटर आपको नहीं डालना है। अगर battery का पानी फिर से भरने के बाद हमारी battery अच्छे से चार्ज होती है और अच्छे से भी Backup देना शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक पहला कारण होता है। अब दूसरा कारण क्या है ये भी हम आपको बता देते हैं। अगर हमारा इन्वर्टर एक बार लो बता देता है, उसके बावजूद भी लोग क्या करते हैं, बार बार यूपीएस को ऑफ करते हैं, फिर से ऑन करते हैं, ताकि हमारा battery जो है थोड़ा देर पांच मिनट दस मिनट फिर से लाइट हमारा जल जाए। तो आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि हर battery की इफिशियंसी होती है कि वो कितने परसेंट तक हम उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं। नॉर्मल inverter battery की बात करें तो मिनिमम हम उसको 30 परसेंट तक डिस्चार्ज कर सकते हैं। 30 परसेंट तक हम 29 परसेंट जैसे ही जाएगा तो हमारा battery, हमारा इन्वर्टर जो है वो लो बताने लगता है। तो इन्वर्टर लो बताने के बाद हम किसी भी डीसी डिवाइस को हम नहीं चलाएंगे तो हमारा battery ठीक रहेगा। अदरवाइज अगर हम इन्वर्टर लो बताने के बाद भी हम अपनी battery पर कुछ लोड डालते हैं तो battery की जो कैपेसिटी होती है वो कम हो जाती है और फिर से जब हम उसको चार्ज करेंगे तो वो ठीक तरह से चार्ज नहीं होगी और उसका जो सेल होगा वो धीरे धीरे वो पानी की ग्रेविटी को वो कम करने लगेगा और ऐसे ही कम होते होते क्या होगा कि battery जो है वो डेड हो जाएगा। तो ये चीज भी आपको बिल्कुल नहीं करना है। इसके एक और कारण होता है कि Battery Backup कम होने का, जैसे कि अगर आपका battery जो है पानी जो है वो जल्दी जल्दी खत्म हो रहा है तो ऐसा भी नहीं होना है कि अगर आपका battery का पानी जल्दी खत्म हो रहा है तो आपको नोटिस करना है और आपको ध्यान देना है कि आपकी battery जो है तेज चार्ज हो रही है और तेज डिस्चार्ज हो रही है। तो ये चीज भी आपको नोटिस करना है और ये चीज अगर कंटिन्यू चलता रहता है तो आपकी battery का जो Backup है वो कम होने लगेगा। तो इन सभी चीजों से आपको बचकर रहना है, अपनी अपनी battery को नॉर्मल स्पीड से चार्ज करना है। अब एक और बेसिक चीज बताते हैं कि आपके Battery Backup जो है फिर से आप कैसे बढ़ा सकते हो। अगर आपके battery का पानी जो है वो खत्म हो चुका है और आप battery का जो पानी है भरना आप भूल गए हो और कुछ महीनों तक या फिर कुछ दिनों तक ऐसे ही चल रहा है तो आपकी battery का जो Backup है वो कम हो जाएगा। लेकिन उसको आप ठीक कर सकते हो कर सकते हो। आपको जो मैंने आपको बताया कि 12.50 वाला ग्रेविटी वाला पानी लेके आना है और फिर से आपकी अपनी battery में डालना है, उसके बाद अपनी battery को अच्छे से चार्ज करना है। किसी भी कारण से अगर आपका Battery Backup कम दे रहा है तो उसको अच्छे से चार्ज होना बनता है। अगर आप पानी चेंज करते हो या फिर दोस्तों कोई भी तरीका आप यूज करते हो तो पहले आप अपनी battery को अच्छे से चार्ज करिए और ये चीज ध्यान रखिए कि कभी भी आपका battery 30 परसेंट से ज्यादा डिस्चार्ज नहीं हो। मतलब कि अगर आपका इन्वर्टर लो बता देता है तो उसके बाद अपनी battery पर कोई भी डिवाइस नहीं चलाएं। तो इन सब चीजों से बच के आप अपनी battery को सही से उपयोग करके आप battery को खराब होने से बचा सकते हो। अदरवाइज दोस्तों जो मैंने आपको टिप्स एंड ट्रिक बताया ये चीज आप जरूर फॉलो कीजिएगा। I hope कि आपकी battery जो है वो ठीक हो जाए। तो इस वीडियो में आपको सारा कुछ समझ में आया होगा, फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ये वीडियो अभी तक लाइक नहीं किए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें।